नमस्कार साथियों, कैसे हो? सर्वप्रथम तो हमारे स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर आपको स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएं। आज मैं इस वीडियो के अंदर लेकर आया हूं भारत के स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। हो जाइए तैयार मेरे साथियों। देखिए क्वेश्चन नंबर एक, 15 अगस्त 2020 को भारत अपनी स्वतंत्रता की कौन सी वर्षगांठ मनाने जा रहा है जो कल है? ए तिहत्तरवीं, बी चौहत्तरवीं, सी पिचहत्तरवीं, डी बहत्तरवीं। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, इस क्वेश्चन का उत्तर क्या होगा? 15 अगस्त 2020 को भारत अपनी स्वतंत्रता की कौन सी वर्षगांठ मनाने जा रहा है? इसका सही उत्तर कमेंट बॉक्स में बताइए। इसका सही आंसर होगा बी, चौहत्तरवीं वर्षगांठ मनाने जा रहा है कल भारत। क्वेश्चन नंबर दो, 15 अगस्त को लाल किले पर राष्ट्रीय ध्वज कौन फहराता है? ए प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी विदेश मंत्री, डी मुख्य अतिथि। बताइए 15 अगस्त को हमारे लाल किले की प्राचीर पर तिरंगा राष्ट्र ध्वज कौन फहराता है? बताओ साथियों, इसका क्या आंसर होगा? सोचो। इसका सही आंसर होगा ए प्रधानमंत्री, भारत का पीएम फहराएगा लाल किले पर राष्ट्र ध्वज। क्वेश्चन नंबर तीन, 15 अगस्त 2020 की थीम क्या है? ए कोरोना मुक्त भारत, बी आत्मनिर्भर भारत, सी संकल्पबद्ध भारत, डी ऊर्जावान भारत। बताओ 15 अगस्त 2020 की थीम क्या है, ध्येय वाक्य क्या है? बताओ इसका उत्तर। इसका सही आंसर होगा बी आत्मनिर्भर भारत थीम रखी है 15 अगस्त 2020 की। क्वेश्चन नंबर चार, भारत को आजाद हुए कितने वर्ष हो गए? ए बहत्तर वर्ष, बी तिहत्तर वर्ष, सी चौहत्तर वर्ष, डी पिचहत्तर वर्ष। बताओ साथियों, इस क्वेश्चन का उत्तर क्या होगा? भारत को आजाद हुए कितने वर्ष हो गए हैं? बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पिचहत्तर। कंफ्यूज हो रहे हो क्या? बताओ इसका उत्तर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बी तिहत्तर वर्ष हो गए, चौहत्तरवीं वर्षगांठ मना रही हैं। क्वेश्चन नंबर पांच, भारत ने राष्ट्रगान को कब अपनाया था, कब स्वीकार किया था? ए उन्नीस सौ सैंतालीस में, बी उन्नीस सौ उनचास में, सी 1950 में, डी उन्नीस सौ इक्यावन में। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार कंपटीशनों में पूछा भी जाता है। भारत ने राष्ट्रगान को कब अपनाया था, जनगण मन को, कि हमारा राष्ट्रगान है? इसका सही आंसर होगा सी 1950 में, 24 जनवरी 1950 को अपनाया था। क्वेश्चन नंबर छह, 15 अगस्त के भाषण का रंगीन टीवी पर प्रसारण पहली बार कब किया गया था? ए 15 अगस्त उन्नीस सौ बयासी को, बी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, सी 15 अगस्त 1950 को, डी 15 अगस्त उन्नीस सौ इक्यावन।
को। बताओ रंगीन टीवी पर प्रसारण पहली बार कब किया गया था? बताओ साथियों, इस क्वेश्चन का उत्तर क्या होगा? मूल्यांकन करो अपना कि कितना नॉलेज है हमारे को। इसका सही आंसर है ए 15 अगस्त उन्नीस सौ बयासी को इंदिरा गांधी जब प्रधानमंत्री थी। क्वेश्चन नंबर सात, चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को नेहरू ने अपने किस भाषण में देश की आज़ादी की घोषणा की? ए लोकतंत्र से साक्षात्कार, बी आत्मा से साक्षात्कार, सी कर्म से साक्षात्कार और डी नियति से साक्षात्कार। बताओ 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को नेहरू ने अपने किस भाषण में देश की आज़ादी की घोषणा की थी? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन कंपटीशनों में भी पूछा गया है। आज वाले क्वेश्चन ये मत सोचना कि स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य पे ही है, कई बार पेपरों में भी आए हैं। इसका सही आंसर है डी नियति से साक्षात्कार, नियति से मिलन हुआ है। क्वेश्चन नंबर आठ, हमारे राष्ट्र ध्वज तिरंगे में नीले रंग का चक्र किसका घोतक है? ए श्री कृष्ण का चक्र, बी धर्म का चक्र, सी अशोक का चक्र, डी न्याय का चक्र। बताओ साथियों, कंफ्यूज हो रहे हो क्या? ऐसे क्वेश्चनों पे कभी हम गौर ही नहीं करते। हमारे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में नीले रंग का जो चक्र है ना, वो किसका घोतक है, ये बताओ। इसका सही आंसर होगा डी न्याय का चक्र है। ध्यान देना, न्याय के चक्र का घोतक है। क्वेश्चन नंबर नौ, तिरंगे का डिजाइन किसने बनाया था? जो हमारा तिरंगा है राष्ट्र ध्वज, जो कल फहराएगा पूरे भारत में लहराएगा देखना, तो ए महात्मा गांधी ने, बी श्यामलाल गुप्ता ने, सी पिंगली वेंकैया ने, डी सत्येंद्र नाथ ने। बताओ डिजाइन किसने बनाया था? इसका सही आंसर है सी पिंगली वेंकैया ने डिजाइन बनाया था तिरंगे का। क्वेश्चन नंबर दस, जब भारत आजाद हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? A Winston Churchill, B Tony Blair, C Clement Attlee, D Lord Mountbatten. पांच सेकंड का समय है आपके पास। आज तो बताओ प्यारे विद्यार्थियों, एकदम धीरे धीरे बोल रहा हूं मैं, क्वेश्चन को सही पढ़ो समझो। आंसर सी क्लीमेंट एटली थे। ये क्वेश्चन भी आया हुआ है बहुत बार पेपरों में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, स्वतंत्र भारत की पहली महिला मंत्री कौन थी? जब भारत आजाद हुआ, पहला मंत्रिमंडल बना, तो उसमें पहली महिला मंत्री कौन थी? A Sarojini Naidu, B Sucheta Kripalani, C Indira Gandhi, D Rajkumari Amrita Kaur. बताओ साथियों, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? स्वतंत्र भारत की पहली महिला मंत्री कौन बनी थी? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बताओ इसका उत्तर। इसका सही आंसर होगा डी राजकुमारी अमृता कौर, जो स्वास्थ्य एवं चिकित्सा मंत्री बनी थी।
क्वेश्चन नंबर बारह, भारत के साथ कौन सा देश अपना स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाता है पंद्रह अगस्त को? ए उत्तरी कोरिया, बी बहरीन, सी कांगो गणराज्य, डी इंडोनेशिया। भारत के साथ कौन सा देश अपना स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाता है? इसका सही आंसर होगा डी इंडोनेशिया नहीं बनाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, जब भारत आजाद हुआ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, उस दिन महात्मा गांधी कहां पर थे? उस दिन जो पार्टी जश्न हो रहा था हमारे स्वतंत्रता दिवस का, जब हम आजाद हुए इतनी गुलामी के बाद, तो बताओ गांधी जी कहाँ थे? ए बंबई में, बी कोलकाता में, सी दिल्ली में, डी अहमदाबाद में। बताओ कहाँ पे थे? ये क्वेश्चन भी कई बार देखा होगा आपने, पेपरों में पूछा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण है साथियों। इसका सही आंसर होगा बी कोलकाता में थे, नौखली गांव में हिंसा भड़क रही थी इस कारण वहां पे। क्वेश्चन नंबर चौदह, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की आबादी कितनी थी, जनसंख्या कितनी थी? ए लगभग बत्तीस करोड़, बी लगभग बीस करोड़, सी लगभग पचास करोड़, डी लगभग सत्तर करोड़। जब हम आजाद हुए उस समय हमारी जनसंख्या कितनी थी, भारत की आबादी कितनी थी? इसका सही आंसर होगा ए लगभग बत्तीस करोड़ आबादी थी भारत की उस समय। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय ने झंडा फहराने की स्वतंत्रता दी है कि व्यक्ति झंडा फहरा सकते हैं, लहरा सकते हैं? ए अनुच्छेद चौदह एक में, बी अनुच्छेद उन्नीस एक में, सी अनुच्छेद पच्चीस एक में, डी अनुच्छेद इक्कीस एक में। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि हम झंडा फहरा सकते हैं, ऐसी अभिव्यक्ति कौन से अनुच्छेद में हमें दी गई है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा? वैसे मूल संविधान में नहीं है ये बात। इसका सही आंसर है बी अनुच्छेद उन्नीस एक ए में ये स्वतंत्रता हमें दी गई है। क्वेश्चन नंबर सोलह, पंद्रह अगस्त को कौन से महान पुरुष का जन्म दिन भी आता है? बताओ भारत का ऐसा कौन सा महान पुरुष है जिसका जन्मदिन भी पंद्रह अगस्त को हमारे स्वतंत्रता दिवस के दिन आता है? A Aurobindo Ghosh, B Bal Gangadhar Tilak, C Dadabhai Naoroji, D Madan Mohan Malaviya. बताओ इन चारों में से किस महान पुरुष का जन्मदिन पंद्रह अगस्त को आता है? कैसे लग रहे हैं साथियों आज वाले क्वेश्चन, बताओ। इसका सही आंसर है ए अरविंद घोष का जन्म वो पंद्रह अगस्त को हुआ है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, स्वतंत्र भारत का पहला तिरंगा झंडा लाल किले पर कब फहराया गया? ए छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, बी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ को, सी 24 जनवरी 1950 को, डी 16 अगस्त उन्नीस को। बताओ स्वतंत्र भारत का पहला तिरंगा झंडा लाल किले पर कब फहराया गया था साथियों? बताओ इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा डी 16 अगस्त उन्नीस को, 16 अगस्त को रात को ही। क्वेश्चन नंबर अठारह, कल भारत अपना चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है तो उस समय मुख्य अतिथि कौन होंगे? ए जॉर्जिया के राष्ट्रपति, बी बहरीन के प्रधानमंत्री, सी कंबोडिया के राष्ट्रपति, डी इनमें से कोई नहीं। बताओ कल मुख्य अतिथि कौन है हमारे स्वतंत्र दिवस के समारोह लाल किले की प्राचीर पर जब तिरंगा फहराएंगे प्रधानमंत्री तो मुख्य अतिथि कौन होंगे उस समय? तो इसका आंसर है डी इनमें से कोई नहीं, क्योंकि 15 अगस्त को कोई मुख्य अतिथि नहीं आता, 26 जनवरी को आता है। क्वेश्चन नंबर 20, हमारे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? ये क्वेश्चन बताओ साथियों, बहुत बार आता है कंपटीशनों में। ए दो अनुपात तीन, बी तीन अनुपात दो, सी तीन अनुपात पांच, डी दो अनुपात पांच। बताओ हमारे राष्ट्र ध्वज तिरंगे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है जो कल पूरा भारत फहराएगा, जगह जगह आप देखोगे तिरंगा लहराएगा भारत का। इसका सही आंसर होगा बी तीन अनुपात दो। आप सोच रही अनुपात नाम सर ने ऐसे कैसे लिख दिया। क्वेश्चन नंबर बीस अंतिम है, निम्न में से गलत कथन है। ए स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, बी स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, सी स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी थे, डी स्वतंत्र भारत के प्रथम विदेश मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। बताओ इन चारों में से गलत कथन कौन सा है साथियों? तो आज वाले क्वेश्चन कैसे लगे जरूर बताना। बताओ गलत कौन सा इसमें से। तो इसका सही आंसर है डी स्वतंत्र भारत के प्रथम विदेश मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, नहीं पंडित जवाहरलाल नेहरू स्वयं थे जो प्रधानमंत्री भी थे और विदेश मंत्री भी थे। तो कैसा लगा आज वाला वीडियो प्यारे विद्यार्थियों? 20 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, अगर अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस भी करना जो सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंचे। प्यारे विद्यार्थियों और प्यारे दोस्तों, युवा साथियों, आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। आपने अपना कीमती समय निकाल कर ये वीडियो देखा, उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार और बहुत धन्यवाद। आपके कितने प्रश्नों के उत्तर सही हुए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और एक बार पुनः स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य पे ये मानो जो हमने ये प्रश्नोत्तरी कह दो प्रैक्टिस सेट जो देखा है ये कैसा लगा ज़रूर बताना। और मेरी तरफ से स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं प्यारे विद्यार्थियों। भारत ऐसे ही तरक्की करता रहे, बस कोरोना मुक्त हो जाए जल्दी ही भारत। इसी के साथ धन्यवाद।